C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारप्रस्तुत है कक्षा एक की हिंदी की ध्वनी पुस्तक सारंगी अध्याय उन्नेस चांद का बच्चा प्रिष्ठ संख्या एक सो तीन आनंद मई कविता वह देखो वह निकला चांद अम्मा तुमने देखा चांद यह भी क्या बच्चा है अम्मा छोटा सा मुन्ना सा चांद इस प्रिष्ठ के पहले चित्र में एक महिला की गोद में एक बच्चा है दूर आसमान में चांद दिख रहा है दूसरे चित्र में एक बच्चा है जो चांद की तरफ इशारा कर रहा है प्रिष्ठ संख्या एक सो चार इतना दुबला इतना पतला कब होता है ऐसा चांद अम्मा उस दिन जो निकला था वह था गोल बड़ा सा चांद बादल से हस हस कर उस दिन कैसा खेल रहा था चांद छुप जाता था निकलाता था करता था यह तमाशा चांद अपने बच्चे को भेजा है घर में बैठा होगा चांद यह भी एक दिन बन जाएगा अच्छा गोल बड़ा सा चांद अच्छा अम्मा कल क्यों तुमने मुझे को कहा था मेरा चांद अफसर मेरठी इस प्रिष्ट पर दिये गए पहले चित्र में चांद बादनों की ओट से च्छाक रहा है और वो उदास है दूसरे चित्र में चांद खुश है और बादनों के साथ बातें कर रहा है तीसरे चित्र में चांद बादनों में सोया है प्रिष्ठ संख्या 105 बात चीत के लिए एक यह कविता किसके विशय में है दो कविता का नाम चांद का बच्चा क्यों रखा गया होगा तीन आप इस कविता को क्या नाम देना चाहेंगे और क्यूं चार क्या चांद हमेशा गोल ही दिखता है पांच आपकी माँ आपको क्या कहकर पुकारती है शब्दों का खेल यहां दी गई वस्तुएं कैसी है गोल, चौकोर, तिकोनी, रेखा खिंच कर मिला ये दाई और जो चितर दिये गए हैं वह हैं संदूक, पहिया, समोसा दाई और जो चितर दिया गया है उनमें तिकोन, चौकोर, गोला तुक मिलने वाले शब्दों को खोच कर लिखिये गोल, रिक्तिस्थान, चाद, रिक्तिस्थान, बड़ा, रिक्तिस्थान, छोटा, रिक्तिस्थान यहाँ पर एक बच्चे का चित्र है जो सोच रहा है मांद, खड़ा, बोल, लोटा, पृष्ठ संख्या 106 चित्र और बादचीत, कवे की कहानी इस प्रिष्ठ पर चार चित्र दिये गए हैं, जिसमें से पहले चित्र में एक कववा उड़ रहा है दूसरे चित्र में एक कववा घड़े पर बैठा है, जिसमें थोड़ा सा पानी है तीसरे चित्र में कववा घड़े में कुछ डाल रहा है चौथा कववा उड़ गया शिक्षन संकेत बच्चों को चित्रों के आधार पर अपने मन से कहानी बनाने और अपनी भाशा में सुनाने के लिए कहें बच्चों को कहानी को आगे बढ़ाने के लिए भी प्रोत्साहित करें प्रिष्ठ संख्या 107 आओ कुछ बनाएं अपने आसपास नीचे गिरे हुए फूल, पत्ते, डंडियां एकत्र कीजिए छोटे समुह में बैठकर इनसे कुछ आकरितियां बनाईए आप तितली, पेर, आदी भी बना सकते हैं आकरितियां बनाने के बाद कक्षा में सभी को बताईए के आपने ये कैसे बनाई दर्शाय गए चित्र में आप क्या-क्या देख पा रहे हैं, कुछ नाम लिखिए इस प्रिष्ट पर दिये गए चित्र में एक मोर है, एक तोता है, एक पेड है, जिस पर फल और फूल लगे हैं, डाल पर एक घोंसला भी है रिक्तस्थान, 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 रिक्तस्थान अब इन शब्दों से वाक्या बनाईए एक, यह एक पेड है, दो, रिक्तस्थान, तीन, रिक्तस्थान, प्रिष्ट संख्या 108, खोजें, जाने आपके घर के आसपास जो पेड पौधे हैं, उनके नाम जानिए, कुछ पेड पौधों के चित्र बनाईए, अपने चित्र के साथ कुछ चब्द भी लिखने का प्रयत्न कीजिए, कक्षा में सभी को बताईए खेल खेल में इस कविता को मिल कर गाईए दो समूह बनाईए, एक समूह प्रश्ण पूछेगा और दूसरा समूह उत्तर देगा कौन परिंदा, कौन परिंदा बोले चूँचू, कौन परिंदा गुटरूगू, कौन परिंदा पी हूँ पी हूँ, कौन परिंदा कुकुडूगू, कौन परिंदा बोले काउं काउं, कौन परिंदा बोले कुहु कुहु, कौन परिंदा बोले टेंटें, नकल उतारे हूँ शब्दों का खेल कविता में आए कौन शब्द पर घेरा लगाईए पेड़ पर लगे अक्षरों से शब्द बनाईए इस प्रिष्ट पर एक पेड़ दर्शाया गया है जिसके पत्तों पर अलग-अलग अक्षर लिखे हुए हैं जो इस प्रकार हैं पढ़िए और लिखिए कविता को आगे बढ़ाईए हमने तीन चीजें देखी हमने तीन चीजें देखी बाबा तीन चीजें देखी हमने बाग में देखी मकड़ी वह तो खा रही थी ककड़ी उसके पास पड़ी थी लकड़ी प्रिष्ट संक्या 110 हमने तीन चीजें देखी बाबा तीन चीजें देखी हमने बाग में देखा भालू नाम था उसका रिक्तिस्थान, हमने तीन चीजे देखे, बाबा तीन चीजे देखे, हमने बाग में देखा बंदर, वह तो खा रहा था रिक्तिस्थान, नाम था उसका रिक्तिस्थान, इस प्रिष्ट पर एक चित्र है, जिसमें एक बंदर, एक डाल पर बैठा है, और वो शब्दों में आए अक्षरों के अनुसार उन्हें ध, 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 श के घर में छाट कर लिखिये धाट, धोती, धक्कन, धनुश, साथ, धोलक, धान, बैट, धीला, उशा, थेला, शटकोन, धागा यहाँ पर कुछ घर दिये गए हैं, जिनमें पहला घर ध, दूसरा घर ध, तीसरा घर ध, चौथा घर श, प्रिष्ठ संख्या 111 अक्षर गीत अनार दाडिम भी कहलाता, आम चूसकर बच्चा खाता इमली तो खटी होती है, एक सदा मीठी होती है उल्लू रात में जागते रहते, उद बिलाओ जल्थल में रहते रिशी मुनी आकर हवन कराते, री तो संस्कृत में ही पाते लुरे भी संस्कृत में ही होता, लुरे का तो कुछ पता न चलता एडी में काटा चुब जाता, एनक कानों पर चढ़ जाता ओखल में कूटते हैं अनाज, और शधी करती रोग इलाज स्वर्सब यही समाप्थ होते हैं, अब हम व्यांजन पर चलते हैं इस प्रिष्ट पर कुछ चित्र है, एक बच्चा आम खा रहा है इमली का एक पेड़ है, गन्ने का एक पेड़ है एक उद बिलाव है, जो पानी से जमीन की तरफ जा रहा है एक रिशी, जो हवन कर रहे हैं एक लड़की का चित्र है एक एड़ी का चित्र है, जिसमें काटा चुभा हुआ है एक ओखली है इस चित्र में कुछ औशदियां रखी हुई है और एक खरल है प्रिष्ट संख्या 112 अन्शक अमरूदों के लाओ, अह अह सब मिल उनको खाओ कमल ताल में सब कोभाते, खरल में मसाले पिस जाते गमलों में पानी दे आना, घड़ियालों के पास न जाना कंगे से मा बाल बनाती, कह से अंगा ध्वनी कंठ से आती चम्मच से हम खाना खाते, छतरी बारिश में ले जाते जन गण मन सब बच्चे काते, जंडा खंभे पर फैराते पंचम स्वर में कोई अलगाती, चासे इयां ध्वनी तालू से आती टट्टू रस्ते में अड़ जाता, ठठेरा उत्तम पात्र बनाता इस प्रिष्ट पर कुछ चित्र दिये गए हैं, जो इस प्रकार है अमरूद का चित्र है, कमल का चित्र है एक बच्चा गमलों में लगे पौदों को पानी दे रहा है एक महिला बच्चे का बाल ज़ाड रही है दो बच्चे चटाई पर बैठ कर खाना खा रहे है भारतिय जंडा लहरा रहा है और दो बच्चे जंडे के पास खड़े है एक टहनी पर कोयल बैठी गा रही है एक व्यक्ति बरतनों को ठीक कर रहा है प्रिष्ट संख्या एक सो ते रह डलिया में तुम फूल सजाओ धक्कन शीशी पर लगवाओ पंडिता हमको पाठ पड़ातीं तसेन ध्वनी मुर्धा से आतीं तबला लड़का बजा रहा है थर्मस से चाई पिला रहा है दरी बैठ हम गाना गाते धनुष उठा हम तीर चलाते नल से नानी पानी लातीं तासे नाध्वनी दात से आतीं पतंग से बच्चे पेच लड़ाते फल पेडों से तोड कर खाते बंदर कूद फांद कर आए भगोने लोटे सब लुडकाए मटर कचोरी बुवा बनातीं पासे माध्वनी ओश्ठ से आतीं इस पर कुछ चित्र बने हुए हैं एक महिला शामपट पर बच्चों को लिख कर पढ़ा रही हैं एक डलिया में फूल रखे हुए हैं एक बच्चा तबला बजा रहा है एक बच्चा धनुष बान से खेल रहा है एक महिला घड़े में पानी भर कर अपने सर पर रखे हुए है एक लड़की पतंगुडा रही है दो बंदर उचल कूद कर रहे हैं दो कचोडियां रखी हुई हैं प्रिष्ठ संख्या 114 यग्य में घी की आहुती देते रबड़ी हलवाई से लेते लवर नमक को भी हैं कहते वन मानुष जंगल में रहते दो स्वर मेल से यर लव आते अतह अर्धु स्वर ये कहलाते शरीफा पकने पर ही खाओ शटकोन चित्र स्वेम बनाओ सबतर्शी आकाश जमकाते हलकिसान खेतों में चलाते श श सह उश्म कहाते अक्षर यही समाप्थो जाते यही वन माला हम गाते मिल जुल अपना ज्यान बढ़ाते आपको अब सब अक्षर आते मन्जुल भार्गव इस प्रिष्ठ पर कुछ चित्र दिये गए हैं यग्य में घी डाला जा रहा है एक वनमानुष का चित्र दिखाया गया है एक शरीफा है एक शटकोन है आसमान में तारे दिख रहे हैं एक बच्चा खेल रहा है एक लड़की भी खेल रही है शिक्षन संकेत यह कविता केवल आनंद के लिए है बच्चों को आनंद के साथ इसके अलग-अलग खंडों को वर्ष भर गाने के लिए प्रोत्साहित करें अभी आप सुन रहे थे कक्षा एक की हिंदी की ध्वनी पुस्तक सारंगी वाचनस्वर असर नवाज उस्मानी और सुम्बुल शकील तक्नीकी निर्देशन बटिलैंग लिंग्डो ध्वन्यंकन मयंक कुमार निर्माण सहायक तनु गुपता निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुती C-I-E-T-N-C-E-R-T नई दिल्ली भारत